Hello friends, welcome to my channel Creative Design. आज इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा आइडिया लेके आए हैं जिससे आप कम से कम कपड़े में से फुल स्लीव तैयार कर सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में एक डिजाइनर स्लीव तैयार करेंगे, वो भी कम से कम कपड़े में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने मैंने ये इस तरीके से कपड़ा लिया है। इस साइड से कपड़ा जो है ओपन है, जॉइंट नहीं है। तो अगर मैं इस कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करती हूँ तो हमारे पास कपड़ा कम पड़ जाता है, हमारा शोल्डर जो है वो पूरा नहीं आएगा। तो मैंने इस तरीके से कपड़ा लिया है। मैं आपको एक स्लीव की कटिंग करके बताऊंगी। आपने हाफ इंच पे इस तरीके से एक लाइन बना लेनी है। अब आपने सारी कटिंग जो है वो इस लाइन के आगे करनी है। अब जब आपने बाजू की कटिंग करनी है तो उस समय इस लाइन के इस साइड जो कपड़ा है उसे इंक्लूड नहीं करना। सबसे पहले हमने लेंथ लेनी है। जितनी भी आपको बाजू अपनी तैयार चाहिए उसमें अपने वन इंच ऐड कर देना है। जैसे मुझे सिक्सटीन पॉइंट फाइव तैयार चाहिए तो मैं इसमें वन इंच ऐड करूँगी। सेवनटीन पॉइंट फाइव की हम कटिंग करेंगे। अब इस साइड से मैं शोल्डर रख रही हूँ, एट इंच शोल्डर रख रही हूँ। तो मैं इस लाइन के आगे रख रही हूँ एट इंच। शेप के लिए मैं थ्री इंच पे निशान लगा रही हूँ। यहाँ से मुझे फाइव पॉइंट फाइव चाहिए। अब यहाँ पे हम शेप दे देंगे। इस निशान से आगे वन पॉइंट फाइव पे हम निशान लगाएंगे। यहाँ पे भी वन पॉइंट फाइव पे इस निशान को हमने इससे मैच करना है। यहाँ पे सिलाई आएगी। यहाँ से हम कटिंग करेंगे।
अब हम नीचे की ओर यहाँ पे गुलाई डालेंगे। इस कॉर्नर से वन एंड हाफ पे मैं इस तरीके से एक निशान लगाऊंगी। यहाँ से हम कटिंग करेंगे। अब हम स्टिचिंग करेंगे। सबसे पहले मैंने ये दो कलर की पाइपिंग ली है और इसे आपस में इस तरीके से जॉइंट करूंगी। एक साइड लेनी है हमने। यहाँ पे हमने इस तरीके से पाइपिंग को रखना है और इस सिलाई के ऊपर एक और सिलाई लगा देनी है। तो इस तरीके से हमने पाइपिंग लगा देनी है। पाइपिंग लगाते समय आपने ध्यान रखना है कि आपने पाइपिंग और ना ही कपड़े को खींचना है। तो इस तरीके से हमने स्लीव बना ली है, दोनों साइड तैयार कर ली है। अब हम इसके नीचे वाली साइड के लिए कपड़े की कटिंग करेंगे।
इस तरीके से कपड़े की कटिंग करेंगे हम। इतनी चौड़ाई चाहिए हमें, आप दो इंच रख सकते हैं। इस तरीके से हमने पाइपिंग के ऊपर कपड़े को रखना है और पीछे की ओर ये वाली सिलाई जो है उसके ऊपर एक और सिलाई लगा देनी है। अब हमने यहाँ पे बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाते समय हमने ध्यान देना है कि पाइपिंग के ऊपर सिलाई ना आए। अब इस तरीके से करना है हमने और यहाँ पे सिलाई लगानी है साइड पे। दोनों पाइपिंग के बीच कोई गैप नहीं होना चाहिए। कपड़े को इस तरीके से हमने फोल्ड कर लेना है हेमिंग के लिए।
तो इस तरीके से हमारी डिज़ाइनर स्लीव तैयार है। अगर आपको हमारा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching my video. Bye.